नमस्कार दोस्तों, BiOtube channel की इस खास पेशकश CG current affair में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपकी दोस्त निर्मला। डेली की तरह आज भी हम छत्तीसगढ़ के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखेंगे जो आपके Cgpsc और व्यापम के किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, पिछले क्लास के ब्रेन बूस्टर में पूछे गए सवाल का बहुत लोगों ने सही जवाब दिए, जिसमें सवाल था जैया मिर्च का उत्पादन छत्तीसगढ़ के किस जिले में किया जा रहा है? तो इसका आंसर है बलरामपुर जिला। सेकंड क्वेश्चन था जैया मिर्च उत्पादन के लिए किसे राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर है रामलाल लहरे। तो चलिए आज के क्वेश्चन में आते हैं, जिसका पहला क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ के सीख कार्यक्रम किस विश्व स्तरीय संस्था के सहयोग से संचालित की जा रही है? तो यह यूनिसेफ के सहयोग से संचालित की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माननीय शिक्षा मंत्री श्री प्रेम साय टेकाम द्वारा सीख कार्यक्रम का शुभारंभ किस जिले में किया गया? तो यह सूरजपुर जिले में किया गया है। इसके बारे में देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा स्कूली बच्चों के पढ़ाई को निरंतर जारी रखने के लिए छत्तीसगढ़ के विभिन्न जिलों में यूनिसेफ की मदद से सीख कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसका शुभारंभ छत्तीसगढ़ के शिक्षा मंत्री प्रेम साय टेकाम द्वारा सूरजपुर से आरंभ किया गया है, जिसमें छत्तीसगढ़ के 10 जिले रायपुर, सूरजपुर, सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर, बस्तर, धमतरी, रायगढ़, जशपुर में संचालित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चयनित शिक्षिका श्रीमती सपना सोनी जी का संबंध किस विषय से है? तो इसका संबंध भौतिकी से है। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। श्रीमती सपना सोनी शासकीय उच्चतर माध्यमिक शाला जेवरा सिरसा जिला दुर्ग छत्तीसगढ़ को उनके समर्पित शिक्षण, नवीनतम व आधुनिक शिक्षण विधियों के द्वारा विद्यार्थियों की शिक्षा व जीवन में सकारात्मक बदलाव में पहल के कारण चयन किया गया। इससे पहले भी सपना सोनी को अन्य सम्मान से सम्मानित किया गया है, जिसमें 2014 में राष्ट्रीय स्तर पर स्पेशल गाइड टीचर अवार्ड, 2015 में जिला स्तर बेस्ट शिक्षक पुरस्कार और 2016 में राज्यपाल शिक्षक सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ शासन कृषि विकास एवं किसान कल्याण तथा जैव प्रौद्योगिकी विभाग रायपुर ने किस जिले को इफको जिला घोषित किया है? तो यह बेमेतरा जिले को इफको जिला घोषित किया है। अब इफको के बारे में देख लेते हैं। इफको का फुल फॉर्म है Indian farmers fertiliser cooperative limited, जिसको हिंदी में भारतीय किसान उर्वरक सहकारी कहते हैं। यह भारत में स्थित विश्व का सबसे बड़ा उर्वरक सहकारिता संस्था है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसका उद्देश्य है मृदा स्वास्थ्य के आधार पर संतुलित उपयोग को बढ़ावा देना तथा कृषि लागत को कम करते हुए फसलों के उत्पादन तथा उत्पादकता में वृद्धि करना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं, 36वां चक्रधर समारोह कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो यह 22 से 31 अगस्त तक आयोजित किया जा रहा है। प्रतिवर्ष रायगढ़ में होने वाले चक्रधर समारोह इस बार ऑनलाइन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु घासीदास सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो यह सम्मान विभूदीप नंद को प्रदान किया गया है। प्रदेश सरकार की ओर से अनुसूचित जाति जनजाति थाने में पदस्थ उप पुलिस अधीक्षक विभूदीप नंद को 15 अगस्त को उनके विशेष कार्यों के लिए यह सम्मान प्रदान किया जाएगा, जिसे किया गया, जिसे पुलिस महानिदेशक डीएम अवस्थी ने अपने कार्यालय में प्रदान किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arpa mahotsav का आयोजन किस जिले में किया जाएगा? तो arpa mahotsav का आयोजन गौरेला पेंड्रा मरवाही में किया जाएगा। पूर्व में बिलासपुर में आयोजित होता था। हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य में पुलिस की वीरता और साहस के लिए कौन से सम्मान का ऐलान किया गया है? तो यह शौर्य सम्मान का ऐलान किया है। इसके बारे में देख लेते हैं। शहीद वीर नारायण सिंह की शहादत दिवस के दिन पुलिस कर्मियों को साहस और वीरता के लिए शौर्य सम्मान दिया जाएगा। शौर्य सम्मान देने वाला छत्तीसगढ़ संभवतः पहला राज्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 बिलासपुर को देश में स्थान मिला है, तो यह ग्यारहवां स्थान प्राप्त कर लिया है। एक से दस लाख आबादी वाले शहरों में देश का ग्यारहवां स्थान बिलासपुर को प्राप्त हुआ है। पिछली बार इसका रैंक कितना था? अट्ठाईसवां था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, van adhikar patta वितरित करने वाला देश का पहला नगर निगम बनने का गौरव हासिल किया, तो यह जगदलपुर ने हासिल कर लिया है। 9 अगस्त विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर जगदलपुर नगर निगम ने नगरीय क्षेत्र में वन अधिकार मान्यता पत्र पट्टा वितरण कर देश का पहला नगर निगम बनने का गौरव प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में पहली वेंटिलेटर से लैस एम्बुलेंस का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो यह श्री भूपेश बघेल द्वारा उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माडम सिल्ली बांध का नया नामकरण किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर किया गया? तो यह बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव के नाम पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उनतीस अगस्त खेल दिवस के अवसर पर छत्तीसगढ़ सरकार ने खिलाड़ियों को कितने कैटेगरी में पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो यह ग्यारह कैटेगरी में पुरस्कार देने की घोषणा की है, जिसका डिटेल हम देखते चलते हैं। उनतीस अगस्त मेजर ध्यानचंद की जयंती पर आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश भर में खेल जगत में उत्कृष्ट कार्य करने वाले लोगों को सम्मान दिया जाएगा, जो ग्यारह कैटेगरी में होंगे। तो पहला देखते हैं, Mahatma Gandhi life time support sports achievement award, जिसने अपना पूरा जीवन खेल को समर्पित किया हो। दूसरा है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, खेल संघों के मेडल के आधार पर। तीसरा है इंदिरा गांधी खेल पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय शीर्ष मेडल प्राप्त महिला वर्ग। चौथा है शहीद राजीव गांधी खेल पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय शीर्ष मेडल प्राप्त पुरस्कार। पांचवा है विद्याचरण शुक्ल खेल पुरस्कार, प्रशिक्षकों, निर्णायकों व खेल पत्रकारों को।
छठवां है नंद कुमार पटेल खेल पुरस्कार राष्ट्रीय मेडल विजेता शीर्ष खिलाड़ियों को। सातवां मिलेगा महेंद्र कर्मा खेल पुरस्कार खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने में विशेष योगदान देने वाले व्यक्तियों या संस्थाओं को। आठवां पुरस्कार है उदय मुदलियार खेल पुरस्कार राज्य स्तरीय शीर्ष मेडल विजेता खिलाड़ियों को प्राप्त होगा। शहीद नौवा है शहीद योगेश योगेंद्र कर्मा खेल पुरस्कार जिला स्तर पर शीर्ष मेडल विजेता खिलाड़ियों को। दसवां है मुख्यमंत्री खेल अवार्ड शीर्ष टीम मेडलिस्ट खिलाड़ियों को। और ग्यारहवां है झीरम घाटी के अन्य शहीदों के नाम से विभिन्न सांत्वना खेल पुरस्कार दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुख्यमंत्री लोकवाणी का दसवां संस्करण का विषय क्या होगा? तो दसवां संस्करण का विषय समावेशी विकास आपकी आस होगा, जिसको तेरह सितंबर को प्रसारण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाल ही में चर्चा में आए शीर्षक सपनों के सौदागर किसके आत्मकथा है? तो यह छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री स्वर्गीय Ajit जोगी जी का आत्मकथा है, जिसकी घोषणा उनकी पत्नी डॉक्टर रेणु जोगी द्वारा किया गया। आज के ब्रेन बूस्टर के सवाल हैं जिसको आपको आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर बताना है। पहला क्वेश्चन है दर्पण क्या है और दूसरा क्वेश्चन है जीव राखन क्या है। मुझे आप सभी से उम्मीद है कि सही सही जवाब देने की कोशिश करेंगे। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा अपना प्रतिक्रिया ज़रूर दें, ताकि हम आपके लिए हर दिन कुछ नया लेकर आ सकें जो आपके लिए ज्ञानवर्धक तथा एग्ज़ाम उपयोगी हो। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you.